नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे निफ्टी के बारे में और bank nifty के बारे में। दोस्तों कल bank nifty का एक्सपायरी है तो किस तरीके से प्लान करना है, कौन सा लेवल आपका जैकपॉट लेवल बनेगा, कल मार्केट की साइकोलॉजी क्या होने वाली है। दोस्तों अगर हम आज की बात करते हैं मार्केट में, तो अगर अपन यहीं पर bank nifty का थ्री मिनट का टाइम फ्रेम चेक करते हैं तो आज bank nifty में क्या हो रहा था कि bank nifty इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर लोअर हाई लोअर लो का फॉर्मेशन बना रहा था। वहीं पर अगर अपन आज मार्केट में देखें निफ्टी में, तो निफ्टी में दोस्तों यहाँ पर जो बन रहे थे ना, वो बन रहे थे हायर हाई हायर लो के फॉर्मेशन यहाँ पर निफ्टी में बन रहे थे। मतलब दोस्तों आज का जो मार्केट था उसकी जो साइकोलॉजी थी वो पूरी अपोजिट थी। मतलब यहाँ पर bank nifty क्या था, बेरिश था, और वहीं पर जो निफ्टी था वो थोड़ा सा बुलिश था। तो किस तरीके से प्लान करना है, कौन सा लेवल आपका जैकपॉट लेवल बनेगा, मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों कहता हूँ मैं यहाँ पर कहीं ना कहीं डेटा में हेर बदल है, मतलब यहाँ पर डेटा थोड़ा सा अपोजिट है। हम डेटा के बारे में चर्चा करेंगे। साथ में दोस्तों अपन यहाँ पर डाउ फ्यूचर को चेक करने वाले हैं। तो कहना कहने वाला दोस्तों कि अगर आप इस वीडियो को एंड तक वॉच करते हो ना, तो जो लेवल बताऊंगा दोस्तों, अगर आप उस ट्रेप को पकड़ पाते हो मार्केट में, अगर निफ्टी में ट्रेप बनता है, अगर आप निफ्टी में उस ट्रेप को पकड़ पाओगे तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप निफ्टी में 200 पॉइंट का फॉल भी कैप्चर कर सकते हो। जैसे कि मैंने कल आपको एक ये वाला ट्रेड दिया था लाइव में, प्रॉपर यहाँ पर ही 200 पॉइंट गिरा था। तो जो आपको ट्रेप बताने वाला हूँ, अगर ये ट्रेप सेटअप बन गया ना दोस्तों तो बहुत ही प्यारा प्रॉफिट बनाओगे। साइकोलॉजी बताऊंगा प्लस आपको लॉजिक बताने वाला हूँ। तो कहना चाहता हूँ यार, इस वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा एंड साथ में वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड को शेयर कीजिएगा। दोस्तों बात करते हैं, यहीं पर आ जाते हैं। कहना चाहता हूँ यार कि अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कल भी दोस्तों हमने एक लेवल बताया था, देख रहा हूँ यहाँ पर पैंतालीस आठ सौ का सी दिया था उस टाइम पे, यहाँ पर उसका प्राइस चल रहा था थ्री फोर्टी एट चल रहा था, देखो थ्री फोर्टी एट चल रहा था। एंड गाइस इसने जो हाई बनाया है चार सौ पचास रुपये का हाई बनाया है। एंड गाइस अगर अपन आज का चेक करते हैं तो आज भी काफ़ी लोगों ने बहुत प्यारा प्रॉफिट बनाया है। देखो आप चेक कर सकते हो हमारे स्टूडेंट के फीडबैक। यहीं पर अगर अपन आते हैं तो काफ़ी लोगों ने बहुत प्यारा प्रॉफिट जनरेट किया है, पैंतीस हज़ार दो सौ अंठानवे। हम यहीं पर और आते हैं दस हज़ार आठ सौ उन्नीस, चौंतीस सौ रुपये। तो काफ़ी लोगों ने बहुत प्यारा प्रॉफिट बनाया है कहीं ना कहीं। तो कहता हूं दोस्तों कि अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हो। दोस्तों मैं यहाँ पर एक्टिव नहीं था कुछ दिनों से, फिर भी मेरी टीम ने यहाँ पर पूरा आपका सपोर्ट किया है। मतलब ऐसा नहीं अगर मैं यहाँ पर नहीं हूँ मार्केट में, मैं एक्टिव नहीं हूँ, फिर भी आपकी यहाँ पर पूरी हेल्प की जाती है। आपको यहाँ पर सिखाया जाता है, आपको सिखाने के लिए लेवल दिए जाते हैं ना ओनली पेपर ट्रेड के लिए। आप उसे कैसे यूज़ कर सकते हो आपकी मर्जी है दोस्तों।
बट इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, इसका जो लिंक मैं यहाँ पर कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, तो वहाँ पर आप जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, यहाँ पर अपन डेटा चेक करते हैं, थोड़ा डेटा को समझेगा। डेटा अगर आपने समझ लिया तो मार्केट की यहाँ पर आपने साइकोलॉजी आप समझ लोगे। चलिए हम यहीं पर आते हैं, थोड़ा सा बैंक निफ्टी का डेटा चेक करते हैं। डेटा से चेक करने से पहले अगर हम डाउ फ्यूचर को चेक करें तो ये 51 पॉइंट नेगेटिव है। हम इस पेज को वापस रिफ्रेश कर लेते हैं तो देखिएगा हमको यहाँ पर दिख रहा है 45 पॉइंट यहाँ पर नेगेटिव दिख रहा है। अभी मैं कुछ देर पहले चेक कर रहा था, उस टाइम पे 80 पॉइंट था, मतलब ये रिकवर हो रहा है, पॉजिटिव तरफ ये जा रहा है रिकवर होके, बट देखा जाए तो ओवरऑल यहाँ पर ही थोड़ा सा नेगेटिव है, ये रिकवर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आज आते हैं कि यहाँ पर अपने किस तरीके से प्लान करना है, थोड़ा सा अपन डेटा चेक करेंगे। दोस्तों ये ओ आई पल्स है, जहाँ पर मैं ओ आई पल्स यूज़ करता हूँ। देखिएगा यहाँ पर समझो थोड़ा, अगर आपने डेटा को समझ लिया, डेटा आपको सब कुछ बता देगा मार्केट में होने क्या वाला है। देखो हम यहीं पर आते हैं, देखो अगर हम पैंतालीस आठ सौ का लेवल देखें ना, तो इस लेवल पे दोस्तों कॉल सेलिंग है, मतलब बैंक निफ्टी का जो पैंतालीस आठ सौ का लेवल है, छियालीस हज़ार का लेवल है, यहाँ पर कॉल सेलर बैठे हुए हैं। इनको ऐसा लगता है कि मार्केट पैंतालीस आठ सौ को ब्रेक नहीं कर पाएगा, मार्केट छियालीस हज़ार के लेवल के ऊपर नहीं जा पाएगा, क्योंकि यहाँ पर कॉल सेलिंग पड़ी हुई है बहुत सारी। अगर हम बात करते हैं पुट सेलिंग की, तो यहाँ पर एक लेवल आता है पैंतालीस पाँच सौ, जहाँ पर पुट सेलिंग है दोस्तों इक्कीस लाख के आसपास। फिर यहाँ पर आती है पैंतालीस हज़ार, फिर यहीं पर आता है चौवालीस हज़ार, यहाँ पर बहुत ज़्यादा पुट सेलिंग है। हम यहीं पर बात करते हैं कि आखिर में निफ्टी में किस तरीके से प्लान करना है। देखो अगर मैं बैंक निफ्टी का डेटा चेक करता हूं तो मुझे ओवरऑल यहां पर दिख रहा है बेरिश, मतलब जो डेटा मेरे को दिख रहा है वो बेरिश दिख रहा है। वहीं अगर मैं निफ्टी का डेटा चेक करता हूं तो मुझे यहाँ पर निफ्टी का डेटा जो दोस्तों कहीं ना कहीं दोनों इक्वल दिख रहा है, मतलब बराबर दिख रहा है, देख रहे हो आप, मतलब कॉल सेलिंग भी उतनी है और पुट सेलिंग भी उतनी है। तो मार्केट में कहीं ना कहीं दोस्तों निफ्टी में एक ट्रेप बन सकता है। अगर आपने ट्रेप को आइडेंटिफाई कर लिया, वो आपको <coughs> सॉरी गाइस, मैं आपको साइकोलॉजी बताऊंगा दोस्तों, अगर आपने साइकोलॉजी को आपने समझ लिया तो वहां पर आप काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जो है जनरेट कर सकते हो। देखो अगर हम यहीं पर आ जाते हैं मार्केट में, देखो इक्कीस नौ सौ का लेवल चेक कीजिएगा, इस लेवल पर दोस्तों पुट सेलिंग बहुत ज़्यादा है, इक्कीस आठ सौ पुट सेलिंग बहुत ज़्यादा है, इक्कीस सात सौ पुट सेलिंग बहुत ज़्यादा है। पुट सेलिंग का मतलब ये होता है कि लोग चाहते हैं कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाए, मतलब डेटा पॉजिटिव, बट यहाँ पर अगर अपन देखें बाईस हज़ार का लेवल, बाईस एक सौ, बाईस दो सौ, बाईस तीन सौ, बाईस चार सौ, यहाँ पर कहीं ना कहीं कॉल सेलिंग भी बहुत ज़्यादा है। तो ये लोग चाहते हैं कि भैया मार्केट इसके ऊपर नहीं जाना चाहिए, बाईस हज़ार के ऊपर नहीं जाना चाहिए। दोस्तों हम यहाँ पर जो लेवल देखने वाले हैं, साइकोलॉजी समझने वाले हैं, साइकोलॉजी पर ध्यान दीजिएगा, आप काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो। चलिए।
यहीं पर आते हैं दोस्तों, ये चार्ट जो है पाँच मिनट का चार्ट है, इतना बड़ा जोन क्यों मार्क किया, इसके पीछे का रीज़न बताऊंगा मैं आपको। चलिए पहले हम क्या कर लेते हैं कि आपको लेवल बताने के लिए यहाँ पर अपन 10 मिनट का टाइम फ्रेम करने वाले हैं। मेरे जो लेवल है वो पंद्रह मिनट टाइम पंद्रह मिनट के लेवल है, बट मैं आपको यहाँ पर 10 मिनट के टाइम फ्रेम में थोड़ा सा बता रहा हूँ, समझेगा। देखो अगर हम मार्केट की साइकोलॉजी को समझे, कल क्या हुआ था, देखो कल यहीं पर आते हैं, कल मार्केट यहाँ पर धीरे धीरे ऊपर गया, फिर यहीं पर अपन को एक अच्छा खासा सेलिंग का प्रेशर देखने को मिला था। यही ट्रेड मैंने आपको लाइव में बताया भी था कि मार्केट यहाँ पर गिर सकता है, मार्केट यहाँ पर गिरा भी था, काफ़ी अच्छा अपने को फॉल होता हुआ देखने को मिला। फिर अगर अपन मार्केट में थोड़ा सा क्या करते हैं दोस्तों, थोड़ा सा यहीं पर आते हैं, आपको समझाऊंगा मैं इस तरीके से कि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आने वाला है। देखो कल मार्केट यहाँ पर जो गया था, अगर हम यहीं पर आते हैं डेट रेंज देखते हैं, देखना मार्केट कल यहाँ पर गई तीन घंटे पचास मिनट लगाया था, वही फॉल करने मार्केट ने कितना टाइम लगाया था समझेगा। यहाँ पर अगर हम देखें तो दो सौ तेरह पॉइंट यहाँ पर ही फॉल हो चुका था, मतलब कितने टाइम में हो चुका था अगर अपन देखें तो बहुत जल्दी हो चुका था। थोड़ा सा मैं क्या करता हूँ, ये टूल वापस यहीं पर लगा लेता हूँ, थोड़ा समझेगा आप, अगर आप साइकोलॉजी को समझते हो ना, बहुत प्यारा प्रॉफिट बना हुआ। देखो एक घंटे दस मिनट के अंदर काफ़ी अच्छा फॉल अपने को देखने को मिला था, कम से कम दो सौ पॉइंट के आसपास निफ्टी में। वहीं अगर अपन चेक करें तीन घंटा पचास मिनट तक मार्केट क्या हुआ था, साइडवेज हुआ था बाई साइड, मतलब जा तो रहा था, मतलब यहाँ पर स्ट्रेंथ नहीं थी बिल्कुल भी बाइंग साइड में, समझ रहे हो, बाइंग साइड में यहाँ पर पूरी स्ट्रेंथ खत्म हो चुकी थी मार्केट में, और यहाँ पर सेलिंग आ चुकी थी। मात्र एक घंटा दस मिनट के अंदर मार्केट अपने को इतना फॉल होता हुआ देखने को मिला। तो हमको क्या नज़र आ रहा है, हमको यहाँ पर यह नज़र आ रहा है कि सेलिंग का प्रेशर यहाँ पर ज़्यादा था। फिर अगर अपन यहीं पर चेक करते हैं मार्केट में, तो चेक कीजिएगा मार्केट कहीं ना कहीं, अगर अपन ये लेवल चेक करते हैं एक घंटा दस मिनट और वहीं अपन ये लेवल चेक करते हैं तो समझेगा मार्केट कहीं ना कहीं अगर अपन चेक करते हैं मार्केट को इस लेवल पर दो घंटा बीस मिनट लगा था, मतलब दो घंटा बीस मिनट यहाँ पर इसको चढ़ने में लगा था ऊपर साइड में, वही एक घंटा दस मिनट के अंदर गिर चुका था। यहीं अगर अपन चेक करें एक घंटा दस मिनट के अंदर ये गिर चुका था। तो मेरे को यहाँ पर क्या लगता है कि भैया सेलिंग का प्रेशर अभी भी यहाँ पर ख़त्म नहीं हुआ है, सेलिंग का प्रेशर अभी मार्केट में यहाँ पर है। अब यहाँ पर आप एक और साइकोलॉजी को समझिएगा। देखो अगर हम यहीं पर आते हैं फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में, समझेगा, अगर हम स्टॉप लॉस देखते हैं कि मार्केट में स्टॉप लॉस कहाँ पर पड़े हुए हैं। देखो सेलिंग का प्रेशर यहाँ पर आया था, ये जोन यहाँ पर कौन सा फिफ्टी परसेंट का जोन है और ऊपर एक सिक्सटी परसेंट का जोन है। अगर मैं फिबोनाची का लेवल लगाता हूँ इस तरीके से फिफ्टी परसेंट का जोन अपने को देखने को मिल रहा है, समझिएगा। अगर हम स्टॉप लॉस देखें मार्केट में तो स्टॉप लॉस यहाँ पर डाउन साइड में पड़े हुए, मतलब एसएल हंटिंग कहाँ पर हो सकती है, यहाँ पर स्टॉप लॉस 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 है, ठीक है, इस तरीके से। तो अगर हम चेक करें कि यार मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो मे बी यहाँ तक जाए, उसके बाद ये क्या हो जाए, रिवर्स हो जाए, क्योंकि सारे स्टॉप लॉस कहाँ पर पड़े हुए हैं, डाउन साइड में स्टॉप लॉस पड़े हुए हैं। अगर आपने स्टॉप लॉस हंटिंग सीख लिया ना तो बहुत अच्छा प्रॉफिट बना पाओगे। एंड गाइस दोस्तों मैंने यहाँ पर एसएल हंटिंग की पूरी playlist description, sorry guys प्लेलिस्ट में डाला हुआ, तो वहाँ पर आप जाके वीडियोस को चेक कर लीजिएगा। एंड कहना चाहता हूँ टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर मैं स्टॉप लॉस हंटिंग के चार्ट वगैरह शेयर करता रहता हूँ ताकि आपकी यहाँ पर हेल्प हो सकेगी। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब बात करते हैं कि सेटअप किस तरीके से काम करता है, ठीक है। देखो दोस्तों, कल अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, समझिएगा यहाँ पर फ्लैट ओपन होता है, ठीक है, समझना यहाँ पर, अगर कल मार्केट कहीं ना कहीं इस वाले पॉइंट को ब्रेक करता है, ये जो लेवल है दोस्तों एक काफ़ी बड़ा रेजिस्टेंस है, अगर अपन चेक करें, समझेगा 21,970 का लेवल ये होता है, ठीक है। अगर इस लेवल के ऊपर मार्केट आता है, अगर आप स्कैल्पिंग करते हो तो बड़ा टारगेट नहीं रखना है आपको, बड़ा टारगेट नहीं रखना है जब तक कि वहाँ पर अगर डेटा निकलता है, कॉल सेलर अगर निकलते तो वहाँ पर आप रख सकते हो। अगर इक्कीस नौ सत्तर का लेवल ये अगर ब्रेक करेगा तो ये आपको आराम से बाईस हज़ार शो कर देगा। बट मैं ये कहता हूँ अगर आप करते हो तो स्कैल्पिंग करना है आपको तुरंत। अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट होने के बाद अगर ये देखो, अगर मान के चलो मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, एकदम से बड़ा ग्रीन कैंडल अपने को देखने को मिला फर्स्ट फिफ्टीन मिनट का, ठीक है, तो फिर अपन बाई साइड में आराम से प्ले कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। बट अगर मार्केट यहाँ पर ओपन होकर स्लो मोशन में ऊपर गया, मतलब धीरे धीरे ऊपर गया, इस तरीके से अपने को बाइंग नहीं देखने को मिली, एक स्ट्रेंथ अपने को नहीं देखने को मिली, तो फिर मार्केट में क्या हो सकता है कि मार्केट यहाँ पर एक ट्रेप बना के इस तरीके से डाउन साइड में आ सकता है। तो फिर हम सेल कैसे करेंगे? मान के चलो अगर मार्केट ऊपर गया, बाइजर को ऊपर ब्रेक किया, बायर को यहाँ पर इन्वाइट किया, फिर अगर नीचे आता है मार्केट तो फिर अपने को एक अच्छा खासा फॉल देखने को मिल सकता है। कौन सा लेवल रहेगा सेलिंग करने का अगर इस तरीके से होता है? मान के चलो आपने स्कैल्पिंग यहाँ पर कर लिया तीस से चालीस पॉइंट का, मार्केट वापस यहाँ पर ट्रेप करता है, तो आप इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास के नीचे अगर सेलिंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है मेरे को तो मैं यहाँ पर प्लान करूँगा। फिर जो मेरा टारगेट रहेगा ना दोस्तों इक्कीस नौ सौ मेरे को आराम से अच्छी होगा और मेरे को यहाँ पर आराम से इक्कीस आठ सौ भी देखने को मिल सकता है। ये आराम से अपने को देखने को मिल सकता है। रीज़न क्योंकि अपने को यहाँ पर सेलिंग का प्रेशर ज़्यादा देखने को मिल रहा है कंपेयर करते बाइंग के प्रेशर से, ठीक है। यहीं पर आते हैं, अगर आप सेलिंग का प्रेशर और देखते हो ना दोस्तों, देखो इस मार्केट को यहाँ तक चढ़ने के लिए कितना टाइम लगा, देखो मेरे को बताओ आप, एक घंटा मतलब एक वन डे फाइव मिनट देखें ना तो यहाँ पर काफ़ी टाइम लगा, मतलब पूरा एक दिन यहाँ पर यहाँ तक इसको आने में टाइम लगा, तो बाइंग का प्रेशर यहाँ पर अपने काफ़ी कम देखने का मिल रहा है। दोस्तों देखो जो आपको लॉजिक बता रहा हूँ ना, ये लॉजिक अगर वर्क कर गया ना तो बाईस बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाओगे आप। अब देखो, अब मान के चलो दोस्तों कि मार्केट इस जोन के अंदर पूरा वॉलेटाइल हुआ, ठीक है, पूरा वॉलेटाइल हुआ। अब क्या करना है, अगर हमको यहाँ पर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होता है तो मार्केट अगर इस लेवल को डाउन साइड में ब्रेक करता है यहाँ पर ये, और ये जो लेवल दोस्तों, ये लेवल रहेगा आपका इक्कीस हज़ार आठ सौ सत्तर का लेवल रहेगा।
अगर इसके नीचे मार्केट आता है तो अपने को टारगेट रहेगा यहाँ पर इक्कीस हज़ार आठ सौ अपने को तुरंत मिल जाएगा, इक्कीस आठ सौ अपने को यहाँ पर तुरंत मिल जाएगा अगर इसको ये ब्रेक करता है डाउन साइड में तो। क्यों? क्योंकि मार्केट में इक्कीस नौ सौ पे क्या है, कॉल सेलिंग भी और पुट सेलिंग भी है, समझना। अब यहाँ पर एक आपके मन में डाउट होगा कि इतना बड़ा जोन मैंने आखिर में मार्क क्यों किया। देखो ये जो पूरा हर्डल है दोस्तों, ये पूरा एक सपोर्ट एरिया है, मतलब मार्केट इस पॉइंट पे बार बार ऊपर गया है इसी रेंज में, तो अपने को यहाँ पर स्कैल्पिंग नहीं करनी है। बट एक लेवल है दोस्तों, वो लेवल रहेगा आपका इक्कीस हज़ार सात सौ सत्तर का लेवल रहेगा, इक्कीस हज़ार सात सौ सत्तर का लेवल रहेगा। अगर इसके नीचे मार्केट आ गया ना तो आपको यहाँ पर इक्कीस सात सौ तीस भी मिलेगा और आपको यहाँ पर इक्कीस हज़ार छः सौ पचास भी मिलेगा डाउन साइड में, अगर इस लेवल को ब्रेक कर दे। रीज़न क्या, लॉजिक क्या दिखाता हूँ। डेटा आपने चेक किया होगा, इक्कीस आठ सौ के लेवल पे कितना डेटा बैठा हुआ है, सिक्सटी थ्री लाख के आसपास। यहाँ पर पुट सेलर बैठे हुए हैं पुट को शॉर्ट करके, वो चाहते हैं मार्केट क्या हो, इक्कीस आठ सौ के ऊपर रहे। मतलब अगर इक्कीस सात सौ सत्तर का लेवल ब्रेक हो गया तो वहां पर क्या होंगे, ये पुट सेलर क्या करेंगे, शॉर्ट कवरिंग करेंगे या निकलना स्टार्ट कर देंगे, भागना स्टार्ट कर देंगे। फिर क्या होगा, मार्केट नीचे आ जाएगा। तो मेरे लिए सपोर्ट बनेगा, इंपॉर्टेंट सपोर्ट इक्कीस सात सौ सत्तर का सपोर्ट बनेगा, इसके नीचे आएगा तभी मैं यहाँ पर हैवी सेलिंग की तरफ प्लानिंग कर सकता हूँ डेटा को देखते हुए। आई होप दोस्तों ये सेटअप आपको समझ में आएंगे। प्लीज़ अगर आपको सेटअप समझ में आए हैं तो कमेंट कर दो कि हाँ सर हमको अच्छा लगा, एंड वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपने फ्रेंड को यहाँ पर, ताकि वो भी इस तरह की वीडियो देख सकें। थोड़ा यहाँ पर आप bank nifty को देखिएगा, bank nifty मेरा क्या प्लान है। देखो कल के लिए जो मेरा व्यू रहेगा दोस्तों, अगर कल मार्केट इस जोन के अंदर रहेगा ना तो मैं कल ट्रेड नहीं करूँगा, मैं ट्रेड नहीं करूँगा बिल्कुल भी। बट अगर मेरे को सेटअप दिखा तो पक्का करूँगा। किस तरीके से, क्योंकि देखो वॉलेटाइल बहुत ज़्यादा हो रहा है। आज मैंने सुबह एक ट्रेड लिया था, इस पॉइंट मैंने सुबह एक ट्रेड प्लान कर लिया था इसके आसपास, मेरे को ऑप्शन की प्राइस बढ़ी नहीं रहे तो मैं क्या ट्रेड करूँ। तो मेरे को ऑप्शन की प्राइस उस तरीके से नहीं देखे सुबह के टाइम, फिर मैंने ट्रेड क्लोज कर दिया था, फिर मैंने नहीं किया था। अब देखो मेरा क्या प्लान है। देखो अब यहाँ पर अगर अपन देखें मार्केट में, अगर थर्टी मिनट टाइम फ्रेम में अगर हम लगा लेते हैं, एक डब्ल्यू टाइप का पैटर्न अपने को देखने को मिल रहा है bank nifty में पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे इस तरीके से। तो अगर मैं यहाँ पर प्लान करूँगा ट्रेड के लिए इस पॉइंट पे ओनली स्कैल्प करूँगा, क्योंकि डेटा फेवर में नहीं मेरे। अगर कल मार्केट क्या करता है, कहीं ना कहीं इस लेवल के ऊपर जाता है, पैंतालीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर के ऊपर जाता है, पैंतालीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर के ऊपर जाता है, ओनली स्कैल्पिंग का व्यू रहेगा मेरा। क्यों? टारगेट रहेगा यहाँ पर छियालीस हज़ार, तुरंत बुक कर लूँगा उस लेवल पे। इसको ब्रेक करके ताहे तो यहाँ पर मैं टारगेट रहेगा छियालीस हज़ार। हाँ, अगर मार्केट क्या करते दोस्तों कि छियालीस हज़ार पचास के ऊपर अगर सस्टेन कर गया इस तरीके से, मान के चलो यहाँ पर सस्टेन कर गया और फिर ये ब्रेक कर गया, छियालीस हज़ार एक सत्तर का लेवल ब्रेक कर गया, फिर अपने को लेवल दिख जाएगा आराम छियालीस चार सौ पंद्रह, और छियालीस पाँच सौ के लेवल अपने को अप साइड में देखने को मिल सकते हैं। ये मेरा प्लान है। बट अगर कल मार्केट ने बाई चांस अगर ये हडल ब्रेक कर दिया डाउन साइड में, ये जोन चेक कर रहे हो दोस्तों, ये वाला जोन देखो, मार्केट बाइंग गई, यहाँ पर बाइंग, वापस बाइंग, सेलिंग का प्रेशर आया था, सेलिंग का प्रेशर आया था, सेलिंग का प्रेशर आया था। तो कल अगर मार्केट क्या होता है, पैंतालीस हज़ार चार सौ नब्बे के नीचे मार्केट सस्टेन करता है, ओनली पाँच से लेकर दस मिनट और पंद्रह मिनट आप मान सकते हो। अगर इसके नीचे मार्केट सस्टेन करने लग गया तो आपको आराम से पैंतालीस दो सौ भी दिखेगा और आपको पैंतालीस हज़ार भी दिखेगा और आपको चौवालीस हज़ार नौ सौ भी दिखेगा भाई। ये मेरा प्लान है। आपको ये लेवल डाउन साइड में देखने को मिल सकते हैं। अगर कल मार्केट इस तरीके से सस्टेन करता है तो फिर अपने को अच्छा खासा फॉल देखने को मिल सकता है। एंड ध्यान देना कि ऊपर के लेवल आप ट्रेप ना हो जाओ, क्योंकि ये जोन देख रहे हो आप, ये ऊपर का जोन भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा एक प्रॉपर रेजिस्टेंस का जोन है, देखो ये। इसीलिए मैंने क्या बोला, अगर ये जोन को ब्रेक करेगा तो ओनली स्कैल्पिंग करेंगे हमें छियालीस हज़ार के लेवल तक। हाँ, अगर छियालीस हज़ार एक सौ सत्तर का लेवल ब्रेक करता है अप साइड में बाइंग के प्रेशर साथ में, तो अपन यहाँ पर एक बाई सेट का प्लान भी कर सकते हैं आराम से ऊपर के टारगेट के लिए। आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा ना यार तो प्लीज़ कमेंट कर दो यार, वीडियो को क्या सीखने को मिला, क्या मैंने आपको जो निफ्टी का सिनेरियो बताया, जिस तरीके से मैंने समझाया आपको, क्या आपको समझ में आया नहीं आया। यार दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट जरूर करना एंड लाइक जरूर करना। यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन दे दिया है, वहाँ पर आप जाके टेलीग्राम ज्वाइन कर लो।